Good morning to all of you. कैसे हैं आप सभी? जल्दी से कमेंट करके बताइए कौन कौन उठा है vocab की सुबह क्लास के लिए। चलिए, ये जो vocab की क्लास रहती है, जैसा कि आप जानते हैं, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जिस भी एग्जाम में इंग्लिश पूछी जाएगी उस हर एक एग्जाम में vocab पूछी जाती है। तो आप सभी के सभी फ्रेंड्स मिलकर एक बार बढ़िया तरीके से सेशन को शेयर कर देंगे। आपके दिन की शुरुआत थॉट ऑफ the day के साथ। Train your mind to see the good things in everything. Positivity is a choice. The happiness of your life depends on the quality of your thoughts. क्या बोल रहा है कि अपने माइंड को ऐसा ट्रेन करो कि वो हर एक चीज में अच्छाई ही ढूंढे, क्योंकि जो एक पॉजिटिविटी है, जैसे मैं भी आपको बोलती हूँ स्प्रेड पॉजिटिविटी, ये क्या है, एक आपको ये नहीं कि अपॉर्चुनिटी मिलेगी पॉजिटिविटी की, आपको खुद क्रिएट करनी पड़ेगी वो चीज। और पॉजिटिविटी एक चॉइस है, अगर आप पॉजिटिव होना चाहते हैं तो आप पॉजिटिव रहेंगे और वो ही आपकी पूरी की पूरी लाइफ पर रिफ्लेक्ट का होगा। चलिए, हमारा फर्स्ट वर्ड है आज का गैरिश। गैरिश का क्या मतलब है? भड़कीला। देखिए, ऑब्स्ट्रूसिवली ब्राइट एंड शोई, मतलब कि बहुत ज्यादा ब्राइट है, बहुत ज्यादा भड़कीला है। लूरिड का क्या मतलब है? भयंकर, मतलब भयंकर रूप से उसके जो कलर्स हैं बहुत ही ज्यादा वाइल्ड हैं, वायलेंट हैं, जैसे कि आपको इस पिक्चर में दिख रहा है। एग्जाम्पल देखिए, garish shirts in all sorts of colour, मतलब गैरिश शर्ट्स का क्या मतलब है कि बहुत ही भड़कीली शर्ट्स हैं, मतलब जो उनका कलर है बहुत ही भड़कीला है। सिनोनिम देखेंगे वायलेंट, जैसे मैंने आपको बताया वायलेंट कलर्स जो बहुत ही ज्यादा ब्राइट होते हैं, भड़कीले होते हैं। ग्लेयरिंग, जैसे जो रिफ्लेक्ट करते हैं, जैसे आप अगर बहुत ही ज्यादा जैसे नियॉन कलर्स होते हैं या बहुत भड़कीले कलर्स होते हैं, अगर आप उनको देखते हो तो एकदम से आंख में वो ग्लेयर करते हैं, रिफ्लेक्ट करते हैं। एंटोनिम ड्रैप, ड्रैप का क्या मतलब है? जिसमें ब्राइटनेस कम हो। टेस्टफुल मतलब कि जो जैसे कि ऑलिव ग्रीन है, डल है, मतलब ज्यादा भड़कीला नहीं है। नेक्स्ट है ग्लेयर। अब ग्लेयर देखिए दो तरीके से हो सकता है, एक तो ग्लेयर होता है लाइट वाला, जैसे सनलाइट का ग्लेयर, ठीक है, किरण वाला, और एक ग्लेयर होता है देखने वाला, जो आप एक गुस्से से देखते हैं ना, जब आप कुछ कर देते हो आपकी मम्मी आपको गुस्से से देखती है, जैसे ये जो एक्सप्रेशन है, स्टेयर इन एन एंग्री और फियर्स वे, मतलब आप घूर रहे हो गुस्से से। She glared at him, उसने ग्लेयर्ड का क्या मतलब, उसने गुस्से से देखा। सिनोनिम स्काउल और फ्राउन। फ्राउन और स्काउल मैंने आपको करा रखे हैं vocab में पहले कि आईब्रोज को एक साथ ऐसे लाकर देखना। एंटोनिम क्या हो गया? स्माइल करना। नेक्स्ट वर्ड है आपका ग्लिमर। ग्लिमर का क्या मतलब है? टिमटिमाना, जैसे लाइट या कोई भी बीम ऑफ लाइट है वो टिमटिमा रही है।
Shine faintly with a wavering light, मतलब शाइन कर रहे हैं, बहुत ही टिमटिमा रहे हैं, बहुत रिफ्लेक्ट हो रही हैं। एग्जाम्पल देखिए, the moonlight glimmered on the lawn, मतलब कि मूनलाइट जो है लॉन पर ग्लिमर हुई, मतलब कि टिमटिमाई, उसके ऊपर आकर गिरी। सिनोनिम क्या हो जाएगा? ग्लीम, मतलब कि लाइट आना। शाइन का भी आपको मतलब पता है। एंटोनिम क्या हो गया? डलनेस, मतलब अगर कोई लाइट आ रही है, टिमटिमा रहा है, तो उल्टा क्या हुआ? डलनेस। जैसे कि ये जो कलर्स हैं ये क्या है? डल है। नेक्स्ट देखिए ग्लम। ग्लम को किससे याद रखेंगे? अगर आपको याद हो ग्लूमी, आपको ग्लूमी करा रखा है, ग्लूमी फेस मतलब जो बहुत ही उदास हो, तो आप उससे इसको याद रख सकते हैं। ग्लम को किससे याद रख सकते हैं आप? ग्लूमी से। ग्लूमी से आप रख सकते हैं। और आपको बताया हुआ है जो बहुत ही सैड हो, हिंदी में बोले तो सिंपल उदास हो। लुकिंग और फीलिंग डिजेक्टेड और मोरोज। मोरोज का भी क्या मतलब है? उदास होना, मतलब मुंह लटकाना, ये वाली चीज। The princess looked glum but later cheered up, मतलब पहले तो वो उदास लग रही थी बट उसके बाद वो चीयर्ड अप हो गई, खुश हो गई थी, दिख रही थी कि वो खुश है। ग्लूमी, वही जो आपको बताया ग्लूमी से ग्लम, ग्लूमी थोड़ा बहुत मतलब सिमिलर है। डिप्रेस्ड मतलब डिप्रेस्ड होना, उनको स्ट्रेस बहुत ज्यादा है। एंटोनिम चीयरफुल, बहुत ही खुश है, मेरी, हैप्पी है। नेक्स्ट है आपका ग्रेपल। ग्रेपल का क्या मतलब है? जैसे बोलते हैं ना हाथापाई हो जाना, हाथापाई करना या हाथापाई हो जाना। Engage in a close fight और स्ट्रगल विदाउट वेपन्स, रेसल मतलब कि आपकी हाथापाई हो रही है, मतलब कोई वेपन नहीं है, आप अपने हाथों से ही लड़ रहे हैं। Passer by, passers by grappled with the man after the knife attack, मतलब किसी ने नाइफ से अटैक करा तो जो वहां से आ रहे जा रहे थे लोग, उन्होंने उसके साथ हाथापाई करी। सिनोनिम देखेंगे रेसल करना, रेसलिंग आपको पता ही है, फाइट लड़ना। एंटोनिम क्या हो जाएगा? अवॉइड, मतलब कि किसी भी लड़ाई को अवॉइड करना, आप उस चीज में एंगेज नहीं हो रहे हैं। नेक्स्ट है ग्रीवियस। ग्रीवियस का क्या मतलब है? कोई भी चीज जो बहुत ही ज्यादा गंभीर हो, गंभीर रूप से, गंभीर रूप से हो और बहुत ही ज्यादा सीरियस हो, उसको हम बोलते हैं ग्रीवियस। अब देखिए क्या मीनिंग है ऑफ समथिंग बैड, बैड चीज से मतलब बुरी चीज से रिलेटेड, जो बहुत ही सीवियर हो, बहुत ही गंभीर हो, गंभीर सीरियस हो, दोनों का मतलब सेम ही है। His death was a grievous blow, मतलब उसकी जो डेथ हुई, एक तो बुरी चीज ही ऑब्वियसली किसी की डेथ हुई तो, और बहुत ही गंभीर, मतलब कि सबको गंभीर, मतलब कि सबके लिए गंभीरता से वो उसका बहुत ही ज्यादा इफेक्ट पड़ा। सिनोनिम सीरियस आपको पता है गंभीर, और सीवियर भी गंभीर। एंटोनिम है ट्रिवियल, ट्राइवल, ये आपको बताया हुआ है अनइम्पॉर्टेंट, जो क्या है जिसकी इंपॉर्टेंस ना हो, कल भी था एक में ये तुच्छ।
नेक्स्ट है ग्रोटेस्क। ग्रोटेस्क जो रहता है आपका, ये क्या है? ग्रोटेस्क में क्या रहता है कि कोई भी जैसी चीज है जिसकी कोई फिगर है वो डिसफिगर कर दी, जैसे आपके कार्टून्स होते हैं तो उनकी जो शक्ल होती है वो वैसी आपको डेली लाइफ में या नॉर्मल लाइफ में नहीं दिखती है, मतलब वो डिसफॉर्म्ड होती है। जैसे आप यहाँ देख पा रहे हो ये जो डॉग है, इसका एक कोई कार्टून था, ये शायद करेज द कावर्डली डॉग ऐसे करके कुछ नाम था, तो ऑब्वियसली डॉग ऐसा नहीं दिखता है ना ऐसे चलता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो होती हैं इनको बोलते हैं ग्रोटेस्क। अब देखिए क्या कह रहा है, आ वेरी अगली और कॉमिकली डिस्टॉर्टेड फिगर। कॉमिकली मतलब कि जैसे आपके कार्टून वगैरह, या अगली डिस्टॉर्टेड फिगर मतलब बिगड़ी हुई इमेज। एग्जाम्पल देखिए, the ro-, the roads are carved in the form of a series of gargoyle faces and grotesque, मतलब ऐसी जो रॉड थी उनको कार्व किया गया है, उनको ऐसे ऐसे तरीके से काटा गया है, मोल्ड किया गया है कि बहुत ही मतलब भद्दी दिख रही है। सिनोनिम है डिफॉर्म्ड, मतलब जो फॉर्म है वो डी मतलब कि फॉर्म खराब हो रखी है। माल फॉर्म्ड भी जैसे माल न्यूट्रिशन होता है, ठीक है, तो न्यूट्रिशन का उल्टा माल न्यूट्रिशन हो जाता है, तो फॉर्म्ड का उल्टा माल फॉर्म्ड हो जाता है। एंटोनिम हो जाएगा ऑर्डिनरी, नॉर्मल, जो चीज जैसे जैसा इंसान नॉर्मली दिखता है ऑर्डिनरी रूप से दिखता है। नेक्स्ट है आपका गैफे। गैफे का क्या मतलब है? कोई भी आपसे गलती हो जाए, कोई भी छोटे मोटे सिली मिस्टेक हो जाए जिस पर आपको एम्बेरसमेंट हो जाए या दूसरे लोग आप पर थोड़ा बहुत हंस दे। मीनिंग देखिए, एन अनइंटेंशनल एक्ट और remark causing embarrassment to its originator. आप ब्लंडर, ब्लंडर का क्या मतलब है? गलती, मिस्टेक, एरर, ठीक है। आपसे ऐसी कोई गलती हुई कि आपको फिर उसके <laughs> जो आसपास लोग थे वो हंसने लग गए, जैसे कभी-कभी गिर जाते हो या कुछ गिरा देते हो तब भी ये चीजें होती हैं। In my first few months at work I made some real gaffes, मतलब कि जो मेरा शुरू के दिन थे काम पर उसमें मैंने बहुत ही ज्यादा गलतियां करी थी। सिनोनिम ब्लंडर, मिस्टेक, एरर, कुछ भी कर सकते हो, सारे के सारे इसके सिनोनिम है। एंटोनिम अब क्या हो जाएगा? अटेंशन, क्या आप अटेंशन दे रहे हो तो गलती नहीं हो रही है, या गलती हो गई तो उसको करेक्ट कर लिया। आज के लिए इतना ही। आप सभी का जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज एक बजे एक बहुत ही स्पेशल इवेंट है निधि बैच के बारे में जो स्पोकन से रिलेटेड है, तो आप सभी के सभी वहां जुड़िएगा, सभी के सभी वहां जुड़िएगा। और फिर चार बजे आपकी जो क्लास है एसएससी और यूपी बीएड वाली, उसमें तो आप सभी के सभी जुड़िएगी, जुड़ेंगे ही, ठीक है। और किसी को मेरे साथ जुड़ना है तो वो यहाँ से जुड़ सकता है।
English made easy with Nidhi. ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, आप यहाँ से जुड़ सकते हैं। जाते जाते लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। लाइक ज्यादा से ज्यादा करिए, शेयर बहुत ज्यादा करिए, कमेंट में जरूर बताना क्लास कैसी लगी और टेली, अ, प्रेपकर को सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you so much.
Video बनना होगी वीडियो बनना पोस्टर लगा पोस्टर भी नहीं।